ये तो मैंने काफ़ी दफ़ा वैसे भी बताया, लेकिन कभी कभी लोग पूछ रहे होते हैं यार आपका मेंटोर कौन है, फ्यूचर ट्रेडिंग जो आप क्रिप्टो की करते हैं तो ये डिसीजन मेकिंग में कैसे आप काम कर रहे होते हैं। तो इसके लिए आप crypto currency, future trading, decision making, Bitnode इस पे नहीं जा रहे होते। आपने बेसिक फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी इस पे नहीं होता। आपको बेसिकली पहले ढूंढना है कि जो टेस्टेड तरीके से जिसने काम किया हो। तो मेरे मेंटोर तो रिचर्ड टाइलर है, लेकिन रिचर्ड टाइलर बैठ के लेवरेज ट्रेडिंग नहीं करते। इनको नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है 2017 में, और इनकी बुक है जो मैं रेकमेंड करूँगा अगर आपने अपने अंदर वो एबिलिटी लानी है कि आप सट्टा ना खेल रहे हों, गैम्बलिंग ना कर रहे हों, तो बिहेवियरल इकोनॉमिक्स की इनकी बुक है मिसबिहेविंग। ये बुक पहले तो ये बेटा बुक पढ़ने वाले बनो ना। ये जो अगर आप चाहते हो ना Waqar Zaka की तरह टक करके लाइव आओ, ठक ठक ट्रेड्स खोल रहे हो, बिट नोट का समझ आ जाए, वॉलेट मूवमेंट समझ आ जाए, ब्लॉकचेन के, अब ब्लॉकचेन के ऊपर वॉलेट मूवमेंट थोड़ी देख रहे हो तो मशीनी चीज़ नहीं देखनी आपने, इंसानी बैठे ना जो ट्रेड कर रहे हैं। तो पहले तो आपको इंसानों की साइकी रीड करनी आनी चाहिए, और वो कोई smart money program, Illuminati program या फिर कोई जिसे कहते हैं ना इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टिंग, इस तरह की बड़े बड़े बज़वर्ड अगर कोई यूज़ करे तो अभी हवा में बात कर रहा है। तो भाई टेस्टेड डेटा सिर्फ नोबेल प्राइज़ विनर्स जो है उनको फॉलो करना चाहिए। इस मेथड को उठा के अब जैसे अगर कोई रनिंग करता है, ठीक है, तो क्या मतलब वो जो बाकी एक्सरसाइजेस कर रहा है वो किस लिए? तो अभी आपके दिमाग ने बाकी एक्सरसाइजेस की नहीं है। हज़ारों दफ़ा हमने ये बुक बताई है कि भाई ये है मेन कहानी जिसको आपने देखना है। और इसके अलावा इनसाइड इन्वेस्टर्स ब्रेन एक अलग है, लेकिन ये है जिसने लाइफ चेंजिंग चीज़ें की हुई हैं। 2017 से पहले मैं लाइव आपने मुझे कभी देखा ट्रेडिंग करते हुए? मैंने शुरू की है जब ये बुक ख़त्म की थी 2000। पहली बार मैं लाइव जो गया हूँ गॉडजिला ट्रेडिंग इन सब चीज़ों के साथ, वो 2019 फेब के मंथ में गया था। फिर कोविड में करने लग गया। आज तक पाकिस्तान में क्या दुनिया में बहुत कम क्यों है ये ट्रेडर? रीज़न ये है कि वो शायद समझते हैं कि वन टू थ्री कोई बटन दबाएंगे, कोई वीडियो देखेंगे और हमें बिट नोट आ जाएगा, हमें सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। You need to go through this process. हमारा ग्रुप ज्वाइन करो या ना करो, ये प्रोसेस से नहीं गुजरोगे भाई। ये हम ग्रुप में नहीं पढ़ा सकते किताब ना, मतलब हम ये तो नहीं बता सकते कि आप ये ये वो एक्सरसाइज है जिसका क्रिप्टो से कोई ताल्लुक नहीं है, इसका कोई ताल्लुक क्रिप्टो से नहीं है, लेकिन इसका ताल्लुक किससे है कि आपका दिमाग रेडी हो दूसरों के दिमाग को पढ़ने के लिए कि यार इस वक्त दुनिया में बाकी लोगों का जहन क्या चल रहा होगा, इस वक्त साइकोलॉजी क्या चल रही होगी कि जिसकी थ्रू हम ट्रेड पकड़ सकें। तो ये बुक्स पढ़नी चाहिए। Waqar Zaka, अमजद राशिद कद्दूस कुछ भी नहीं है भाई, कोई नोबेल प्राइज़ विनर के डेटा ओरिएंटेड चीज़ें जो है, जो परफेक्टली दुनिया में मान लिया हो जिनको, उनकी चीज़ें पढ़ें।